उत्रप्रदेश के कौसांबी जिले में आदर्ष नगर पंचायत अजुआ में संचारी रोग नियंतरन को ठिंगा दिखाय जा रहा है। लेकिन नगर पंचायत अजुआ की तस्वीरे तो कुछ और ही बया कर रही है। सिकायत की अदिखारी से। तारिस कावबार सिकायत किया गया है इसका मतलब अभी कोई वहाल नहीं हुआ है। वही नगर पंचायत के वाड नमबर दो में टूटी हुई नालियों का पानी आम रास्तों में भरा हुआ है। इस पर लोग चलने को मजबूर है। वही गंदगी भरे रास्ते में चलने से लोगों को काफी परिसानियों का सामना करना पड़ रहा है। इतना ही नहीं कीशड में लगे हैंड़ पंप का दुशित पानी पीने के लिए इस्थानी लोग मजबूर हो गये हैं। इससे लोग आए दिन बीमार रहते हैं। गंदगी में पनप रहे जहरीले मच्छर लोगों को डस्ते हैं। जिससे स्थाने लोग आए दिन बीमार भी होने लगे हैं वहीं दूसरे तरफ जिम्मेदार अधिकारी समस्या का जल्द निवारन किये जाने का तावा करते नजर आ रहे हैं लेकिन वास्त्विक्ता में कोई काम होता फिलहाल नजर नहीं आ रहा और आगे नगर पंचाथ में विकास से जुड़े काम होंगे ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा कौशामी से जन्मत निउस के लिए राहूल भट की रिपोर्ट